मैं संत पीपाजी महराज को भी स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूँ यहाँ इतनी बड़ी संग्या में आप जनता जनार्दन के दर्शन का आज मुझे सवभागी मिला है मैं भी दुसेंजी से पूछ रहा था कि जहां मेरी नजर नहीं पहुंच रही महाँ लोग है तो मैंने का सुनाई कैसे देता होगा मैंने का सुनाई कैसे देता होगा बोलो ने हमने तीन बार माईक के ट्रायल लिये है और बोले मैं परोजा देता हूँ कि सुड़ाई देगा उसके बावजुद भी इतनी तादाद में और भी सुबह के समय आना ये छोटा काम नहीं है जी देखे मैं मैं सालों तक भारतिय जनता पार्टी के संगठन के काम में रुकार लगा रहा था ये सत्ता, कुर्शी इस दुनिया में तो बड़ी देड़ से आया जब संगठन का काम करता था और हमें अगर कोई बड़े से बड़ा नेता आने वाला हो और हमें कहें के सुबह ग्यारा बज़े सभा करनी है तो हम हाद जोड़ के कहते थे कि नई जी सुबह मत दीजिए लोगों को आना बड़ा मुश्किल हो जाता है दो बज़े के बाद दीजिए क्योंकि ग्यारा बारा बज़े सभा करना बहुत मुश्किल होता है मैं जीले के सभी कायर करताओं को इतनी बधाई देता हूँ कि आपने इतना बड़ा कायरकम कर दिया वो भी सुबह के समय आप सब आप सब अभिनंदन के अधिकारी हैं और जनता जनारदन को विशेश रुप से कोटी कोटी प्रणाम करता हूँ क्योंकि आपने मुझे दर्शन करने का सौभागय दिया आपने हमें आशिरवाद दिये मैं इतनी बड़ी तादाद में माताओं बहनों को देख रहा हूँ आना पकाने का समय हो रसोई गर छोड़ करके राजस्तान का भाग्य बनाने के लिए इतनी बड़ी मात्र में माताओं का आना ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सुपसंकेत है ये प्यार ये आशिरवाद दिखाता है कि मेवाड हाडोती के मन में राजस्तान का भविश्य और राजस्तान में परिवर्तन की भावना कितनी प्रचंड है राजस्तान की यही पुकार राजस्तान की यही पुकार आ रही है भाजपा सरकार साथियों यहां के लोगों से भाजपा का हमेशा से ही खास रिष्टा रहा है बारा जालावार खेत्र ने भाजपा को राजस्तान के लिए दो-दो मुख्यमंत्री दिये हैं इस साल हम स्वर्गस्त भैरोसी से खावजजी की जन्म शताब्दी मना रहे हैं मैं उनकी कर्मस्थली पर भैरोसी जी को पुनस्त्र दांजली देता हूं मेरे परिवार जनो भारत की आजाज़ी को 75 वर्ष पूरे हो गए हैं और अब हमारे सामने विक्सित भारत का लक्ष है ये राजस्तान को विक्सित बिनाए बिना भारत को विक्सित बनाने का लक्ष अधूरा है लेकिन जब तक ब्रस्टाचार परिवारबाद और तुष्टी करन नाम के देश के तीन दुश्मन हमारे बीच है तब तक संकल्प पूरा होना मुश्किल है और कॉंग्रेस इन तीन बुराईयों की सबसे बड़ी प्रतीक है आजकल राजस्तान की लाल डाइरी लाल डाइरी की सबसे अधिक चर्चा है इस साल और इस लाल डाइरी के पन्ने जैसे जैसे खूल रहे हैं वैसे वैसे जादूगर जी के चहरे पर हवाईयां उड़ रही है इस लाल डाइरी में साप साप लिखा है कि कॉंग्रेस सरकार ने पांच बर्षों में आपके जल, जंगल और जमीन को कैसे बेचा है सोर से इन गोडवन भैरन में क्या हुआ ये आप मुझ से जादा जानते हैं अभैद खनन के तार किस से जुड़ रहे हैं ये किसी से चिपा नहीं है मैंने कहीं पड़ा कि कॉंग्रेस के विधायक ने यहां के मंत्री के लिए कहा है भाया रे भाया खूब खाया भाया खूब खाया एक गाउं तो पुरा ही खाया कॉंग्रेस में मंत्री हो विधायक हो सब बेलगाम है और जनता स्त्रस्त है कॉंग्रेस ने राजस्तान की जनता को लुटेरों दंगाईयों अत्याचारियों अप्रादियों के हवाले कर दिया है इसलिए आज राजस्तान का बच्चा बच्चा कह रहा है गहलो जी गहलो जी कौनी मिलेवर जी और मैं तो पिछले एक हफ्ते से छोटे छोटे बच्चों के वीडियो देख रहा हूं सोशल मिडिया पर छोटे छोटे बच्चे बोल रहे हैं गहलो जी और इतने बढ़िया वीडियो क्यों भी बनाता है इतने बढ़िया बच्चों के वीडियो बना के रखे हैं और हमाप आपको लगता है कि वो भी अपने बच्चे को वीडियो सोशल मिडिया में डाल दे और यह वाग के बच्चे बोलते हैं और कुछ लोगों ने ये भी करामत की हैं, बच्चे हैं, बोलते हैं, लेकिन आवाज मेरी निकालते हैं। साथियों, आज कॉंग्रेस के समर्थन से, राजस्थान में समाज विरोधी ताकतों के होसले बुलंदी पर है। राजस्थान में इंसान का सरे आम गला काटा जा रहा है, जश्ण मनाया जा रहा है। जालावाड में बलीत युवकों के साथ क्या हुआ, ये भी पूरे देश ने देखा है। तीज त्योहार के लिए मशूर राजस्तान में राम नोबी, फोली, हनमान जेंती जैसे त्योहार दंगों की भेंट चड़ गए। कॉंग्रेस सरकार में छबडा और गंगधार में क्या हुआ था? ये क्या कोई भूल सकता है क्या? आप मुझे बताइए, ये दंगाईयों पर कड़ा एक्सन होना चाहिए था क्या नहीं होना चाहिए था? वो जेल में होने चाहिए थे क्या नहीं होने चाहिए थे? उनपे सजा होनी चाहिए थे क्या नहीं होनी चाहिए थे? लेकिन यहां छबडा दंगों का आरोपी मुख्य मंत्री के सरकारी आवास पर रेड कर्पेट पर चलता है, रेड कार्पेट पर साथियों दंगाईयों के साथ-साथ कॉंग्रेस के मंत्री बेहनों, बेटियों पर अत्याचार करने वालों के साथ भी मजभूती से खड़े रहते हैं बीते पांच वर्सों में राजस्तान में रैप के मामलों में बलातकार के मामलों में गंबीर वृद्धी हुई यहां मुख मंत्री के करीबी मंत्री विधान सवा में खड़े होकर ऐसे अपरादियों को सवरक्षन देते हैं जब हमारी राजस्तान की बेटिया सुरक्षा के लिए सरकार को पुकार रही थी तो सरकार कह रही थी कि फर्जी आरोब मत लगाओ यह कॉंग्रेस वालों को राजस्तान की बेटियों के आंसू देखने की भी फुर्सत नहीं है आप मुझे बताएए मेरे राजस्तान के भाई बेरों क्या हमारे देश में ऐसे संसकार है क्या राजस्तान में ऐसे संसकार है क्या कि कोई बेटि फर्जी मामले दर्ज कराए ये बेहन बेटियों का अपमान है क्या नहीं है हमारे संसकार का अपमान है क्या नहीं है हमारे माताओं के संमान पर चोट है क्या नहीं है ये कैसी भाशा भोल रहे हो रहे जो कॉंग्रेस सरकार जान माल और संमान के सुरुक्षा तक नहीं कर सकती उस सरकार को रहने का हग है क्या एक पल भी रहने का हग है क्या ऐसी सरकार जाने चाहिए कि नहीं जानी चाहिए देखिए अभी अभी दिवाली गई है हमारी माताएं बहने 15-15-16-16 घंटे घर में काम करती है हर दिन घर को साफ सुत्रा रखती है लेकिन जब दिवाली आती है न तो कौने कौने में सफाई करती है बारिक बारिक सफाई करती है खिडकी का कौना होगा न तो उसको भी सफाई करेगी टीवी के पीछे भी सफाई कर देगी इतनी बारी किसे सफाई करती है तब जाकर के दिवाली मनाती है ये चुनाओ भी दिवाली है हम सब को मिल के सफाई करनी है करोगे इस बार ऐसी सफाई करो किसी कौने में भी कॉंग्रेस बचनी नहीं चाहिए करोगे सफाई पक्का करोगे ये माताओ बेहनों से सीखोगे कुछ तब जाकर के दिवाली मनेगी साथियों महिला सुरक्षा और महिला कल्यान भाजपा सरकार की प्रात्मिक्ता है अपनी बेहनों को बेहनों को दुए से मुक्ति मिले इसके लिए आपके इस भाई ने मुक्त गैस कनेक्शन दिये है इस रक्षा मंदन पर भी हमने उजवला के गैस सिलिंडर के दाम में बड़ी राहत दी थी अब राज़स्तान भाजपा ने गैस के सिलिंडर को और भी सस्ते देने में देने का एलान किया है और मैं भाजपा पुरे प्रदेश के नेताओं का अभिनंदन करता हूँ को उन्होंने ऐसा बड़िया संकल पपत्र दिया है ऐसा बड़िया मैनिफेस्टो दिया है और यही तो डबल इंजिन सरकार का डबल वाइज़ा है कॉंग्रेस गैस सिलिंडर लेकर को जो जूट राज़तान की बेहनों बेटियों से बोल रही है उससे आपको ज़्यादा सावधान रहने की जरुत है कॉंग्रेस का जूट का सिलिंडर और भी महेंगा है राज़तान की कॉंग्रेस की लूटेरी सरकार जनता से किस तरख खिलवार करती है ये भी राज़तान के लोग भली भाती जानते है कॉंग्रेस ने हाँ बिजली के बिल कम करने की बात कही थी कही तिक नहीं कही थी बिजली बिल कम करने के लिए कहा था लेकिन अब राजस्तान के हजारों भाई बेनों को गहलों सरकार बीजली के बील की रीकवरी के नोटिस भेज रही है और यही कॉंग्रेस का दोगलापन है यही कॉंग्रेस का फरेव है यही कॉंग्रेस का जीट का जूड का गुबारा है मेरे परिवार जनों कॉंगरिस की नीतियों के कारणा आज राजतान उन राज्यों में से एक है जहां बेरुजगारी हो या महंगाई सबसे अधीक है राजतान में भाजपा सरकार ने पैट्रोल डीजर पर टैक्स कम किया था लेकिन यहां की कॉंगरिस सरकार ने टैक्स वापस बढ़ा कर लोगों की जेब काट ली है और आज इसलिए आपके पडोस में मद्द प्रदेश में भाजपा सरकार पैट्रोल सस्ता इनाजतान के पडोस में हर्याना भाजपा सरकार पैट्रोल सस्ता पडोस में गुजरात सरकार भाजपा सरकार पैट्रोल सस्ता लेकिन राजस्तान में प्रती लीटर एक एक लीटर पर करीब करीब बारा रुपिये जादा ये राजस्तान सरकार लूट रही है, महंगा दे रही है मेरे राजस्तान के प्यारे भायों बैनों मैं आपको गारंटी देता हूँ, मैं आपको आस्वस्त करता हूँ कि तीन दिसेबर के बार भाजपा सरकार बनते ही यहाँ पैट्रोल डीजल के दामों पर जनहीत में समिक्षा की जाएगी, जनहीत में फैसला लिया जाएगा मेरे परिवार जनों, हर गरीब की आँखों में कुछ सपने होते हैं, बहतर भविश की उमीद होती है लेकिन कॉंग्रेस के पेपर लीक माफिया ने गरीब के इन सपनों को भी चकना चूर कर दिया है पेपर लीक माफिया ने एक एक पेपर लाखों में बेचा है यहां के जो कर्मचारी है, उनकी ट्रांसपर पोस्टिंग से भी कॉंग्रेस के नेताओं ने तीजोरिया भरी है इससे जो काली कमाई बनाई न, यह काला धन जो इकटा किया है, वो जैपूर में लौकरों से बाहर निकल रहा है आज कल कॉंग्रेस वाले एक दूसरे को मिलते हैं न, तो वो कहते हैं, यार छोड़ो चुनाओ, यह देखो, कहीं लौकर का पता न चल जाए अब उनको न राजस्तान की चिन्ता है, न खुद के चुनाओ की चिन्ता है, कैसे भी करके, लौकर बचाना है और मोदी ने तै किया है, एक एक लौकर खुलेगा, और लौकर वाला लौक में होगा नोटो के धेर, और सोने की इंटे, और आपको याद होना चाहिए, ये एक सोना आलू से बना हुआ नहीं है यही काला सोना, अब जादू गर्जी को सोने नहीं दे रहा है और अभी तो ये शुरूवात है, अभी तो ये ट्रेलर है, पूरी फिल्म अभी बाकी है तीन दिसम्बर को भाजपा सरकार मनने के बाद, ये जांच और तेज होने वाली है राजस्थान के लोगों को लूटने वाला कोई भी प्रस्थाचारी बच नहीं सकता है मेरे परिवार जरों, मैं आज मेरे दिल की बात आपको बता देता हूँ मेरे परिवार जरों, आपका सपना ही मोदी का संकल्प है मोदी जो भी गारंटी देता है, वो पूरी होकर रहती है हमारा लक्षा है कि भाजपा सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओं से कोई वंचित न रहे इसके लिए 15 नवंबर को एक बहुत बड़ा भ्यान विख्सिद भारत संकल्पी आत्रा हमने शुरू की है मोदी की गारंटी है कि हर गरीब के घर पक्की छत हो सस्ती दवाई मिले मुप्त इलाज हो मुप्त राशन की गारंटी भी मोदी ने दी है केंद्र सरकार की जिन सुविदाओं का लाप अब तक आपको नहीं मिला है वो सुविदाए देने के लिए मोदी की गारंटी वाली गाड़ी जल्द ही आपके इलाके में भी आ रही है अच्छा भाई आप एक मेरा काम करोगे चुनाव जीतने के बाद करना है करोगे आप करोगे आप मोदी कमाल आदमी है अब चुनाव जीतने के बाद भी काम हमको बता रहा है बताओं क्या करोगे यह चुनाव जीतने के बाद करने वाला काम है करोगे देखिए यह राज़तान की सरकार के कारण मेरा जो गरीबों को पके घर देने का काम है वो थोड़ा धीरा चला है इसलिए कहीं कहीं ऐसे लोग रह गए हैं जिनको अभी पकागर मिला नहीं है मेरा एक काम जरूर करिए अभी चुनाओं में जब जाएंगे न तो कोई फुटपात पर रहता हो कोई जुगी जोपड़ी में रहता हो कोई कच्चे मकान में रहता हो तो उनको जरूर बताना कि मोदी जी की गारंटी है राजस्तान में सरकार बनने के बाद तुम्हारा गर्भी पका होके रहेगा यह बताओगे ऐसे लोगों को खोज-खोज करके बताईए आप देखना आपने जो भरोसा दिया है न आपका भरोसा मोदी फुरा करेगा और यह काम कोई बिचोलिया नहीं दपतरों के चक्कर काटने का कोई जंजट नहीं बाजपा सरकार छीद है आपके दरवाजे पर होगी साथियों यहां सहर्या समाच हमारे बहुत बड़ी मात्रा में परिवार रहते हैं कॉंग्रेस ने हर सुविदा से सहर्या गावों को सहर्या बस्तियों को बंचित रखा सहर्या समाच सही सभी आदिवासी भाई बहनों के लिए मोदी ने सरकार का खजाना खोल दिया है पंदरा नवेंबर को जन जातिय गवरद्योत पार मैंने आपके लिए पी-एम जन मन महायोजना शुडू की है ये पी-एम जन मन महायोजना से सहर्या समाच जैसी देश की पिछडी जन जातियों के विकात पर विशेश बल दिया जाएगा और इस योजना पर केंदर की भाजपा सरकार 24,000 करोड रुपिये खर्च करने जा रही है जिन छोटी-छोटी सुविधाओं के लिए आपको नेताओं के चक्कर लगाने पड़ते थे उससे आपको छुटकारा मिलेगा आदिवासी समाज में सिकल सेल अनीमिया की बिमारी को दूर करने के लिए भी हमने राष्ट्री अभियान शुरू किया है आदिवासी बच्चों के लिए भाजपा सरकार ने राज़तान में तीस से जादा एक लब्य स्कूल भी खोले है सात्यों किसान कल्यान भाजपा सरकार के सर्वोच प्रात्विकताओं में से एक है जालावार के संत्रे पूरे देश में प्रसिद्ध है बारा के लेसुन का तरका देश विज़ेस तक पहुंचे हम इसके लिए प्रयास कर रहे है राज़तान भाजपा ने ये भी तै किया है कि सरकार बनने के बाद पीएम किसान सम्मान डिती की रासी बारा हजार उप्या की जाएगी किसानों को उचित मुआवजा मिले इस पर ध्यान दिया जाएगा यहां परवन सिज़ाई परियोजना को कॉंग्रेस ने रोका है पुर्वी राजस्तान नहर परियोजनाने में अभी कॉंग्रेस ने अड़ंगे लगाए हैं बाजबसा सरकार एचि हर सिंचाई परियोजना को तैस समय पर पूरा करने के लिए हर संभव प्रयास करेगी मेरे परिवार जनों राजस्तान के सुक समुर्दी और खोशाली के लिए आपके सामने सबसे बड़ा काम है कॉंग्रेस को हटाना हटाओगे हटाओगे एक-एक भूत से हटाओगे हर पोलिंग स्टेशन से हटाओगे हर गाउं से अटाओगे राजस्तान के कौने कौने से हटाओगे लेकिन देखिए आने वाले दिनों में शादी ब्याँ के बहुत बड़े-बड़े अफसर आ रहे हैं कहीं ऐसा तो न हो जाए कि आप शादी ब्याँ में व्यस्त हो जाए और मतजान करने में मुसिबत आ जाए यसा तो नहीं होगा न कितने ही बड़ी शादी हो परिवार के ये सबसे निकट की शादी हो लेकिन लोग तंत्र का आउसर जाने मत देना सुबे जल्दी जल्दी जाके मतदान अवश्य करना करेंगे शादी ब्याँ होंगे तब भी करेंगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे क्यों ठंडे पड़ गए भई जरा हाथ उपर करके बताओ तो बोलू ऐसे नहीं ऐसे नहीं पूरी ताकत से बताओ भई करेंगे ये मेरा नीजी काम है चुनाव वाला काम नहीं है करोगे चुनाव वाला नहीं है तो भी करोगे पक्का करोगे देखे ये मेरा परसनल काम है और मैं आपसे प्रार्फना करता हूँ कि आप सब मेरी मदद कीजिए और मेरा ये परसनल काम पूरा कीजिए काम बताओं याद रखोगे देखे गर-गर जाना है जाएंगे और जाकर के कहना कि अपने मोदी जी अपने जीले में आये थे क्या कहेंगे अपने मोदी जी अपने जीले में आये थे और उन्होंने सब को राम राम कहा है इतना कह दोगे कह दोगे देखिए जब आप हर परिवार में जाकर के मेरा राम राम पहुचा देंगे ना तो हर परिवार से मुझे आशिदवाद मिलेगा हर आशिदवाद मेरे लिए शक्ति बन जाता है मेरा नया सामर्थ बन जाता है मेरे संकल्प को अपार शक्ति का धोद मिल जाता है और इसलिए हर परिवार में जाकर के मेरा राम राम पहुंचाईए हर परिवार का अशिरवात मुझे देश के लिए दोड़ने की ताकत देता है करेंगे अच्छा मेरा एक और काम है आप करेंगे मैं एक संकल्प बोलूँगा उसके बाद आप लोगों को बोलना है दोनों हाथ उटाकर मुट्टी बंद करके बोलना है और आपको बोलना है कमल चुनेगा राजस्तान क्या बोलना है ऐसे नहीं सब बोलो कमल चुनेगा राजस्तान कमल चुनेगा राजस्तान अब मैं मेरा संकल्प बताता हूँ आपको बोलना है कमल चुनेगा राजस्तान ससक्त भारत समर्द किसान ससक्त भारत समर्द किसान सबको सहत सबका ध्यान बहन बेटियों का होगा सम्मान बड़े युवा का स्वाबी मान पेपर माफिया का काम तमाम बरस्ता चार की बंद होगी दुकान मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद